Hello friends, asmilingtuber पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने आधार कार्ड में अपना फ़ोन नंबर कैसे ऐड कर सकते हैं। जो पहले आधार कार्ड बने थे शुरू शुरू में, उनमें ज़्यादातरों में फ़ोन नंबर ऐड नहीं किए गए थे, तो उन लोगों को अब दोबारा से सेंटर जाकर अपना फ़ोन नंबर ऐड करवाना पड़ता है, क्योंकि आधार कार्ड में नंबर बहुत ही ज़रूरी हो गया है। अगर आपको ऑनलाइन कोई भी करेक्शन करना है अपने आधार कार्ड में, तो उसके लिए आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आता है, तभी आप अपने आधार कार्ड में घर बैठे चेंजेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आप कैसे अपने आधार कार्ड में अपना फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से या कंप्यूटर से आधार कार्ड की वेबसाइट पर आपको जाना होगा। www.uidai.gov.in, यह आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। यहाँ पर ये इसका फ्रंट पेज है, यहाँ पर काफ़ी सारी डिटेल्स दी गई हैं। दोस्तों, अगर आप अपने नज़दीकी सेंटर में जाते हैं अपना आधार कार्ड में नंबर डलवाने के लिए, तो वो काफ़ी आपसे पैसे लेते हैं, काफ़ी लूटते हैं। कुछ लोग तो 400 से 500 रुपये भी ले लेते हैं। और अगर आप सरकारी उसमें जाते हैं तो वहाँ पर बहुत लंबी लाइन होती है, लगभग पूरा दिन आपका वहीं बर्बाद हो जाता है और उसके बाद भी शायद ही आपका नंबर आता है। लेकिन अगर आप इस मेथड से अप्लाई करते हैं आधार कार्ड में फ़ोन नंबर ऐड करवाने के लिए, तो ये काफ़ी इजी पड़ता है और इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगता। तो चलिए, ये हमने यहाँ पर डिटेल्स दी गई हैं। हमने सेकंड नंबर की डिटेल्स यूज़ की थी जब हमें अपने आधार कार्ड में अपना फ़ोन नंबर, नाम और डेट ऑफ बर्थ इत्यादि चीज़ें ऐड करनी थी या करेक्शन करनी थी। इसके लिए हमें अपने आधार कार्ड में फ़ोन नंबर होना ज़रूरी है। लेकिन आज हम बात करेंगे कि आप कैसे अपने आधार कार्ड में फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आपके सामने ये फॉर्म आ जाएगा जिसमें हमें mobile number रजिस्टर करना है। तो ये पूरा एक फॉर्म है। इसको सबसे पहले आप इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए। अगर आप मोबाइल से हैं तो इसे डाउनलोड कर लीजिए और फिर प्रिंटर से कनेक्ट करके मोबाइल को आप इससे अपना प्रिंट आउट निकाल लीजिए। आपको ये फॉर्म फिल करना होगा पूरा और इसी के थ्रू आपको अपना नंबर आधार कार्ड में ऐड होगा। तो चलिए देखते हैं कि आधार इसमें फॉर्म में क्या-क्या फिल करना है। तो इसमें सबसे पहले आपको जिस चीज़ में करेक्शन करनी है उस पर टिक करना है। यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं।
सबसे पहले है यहाँ पे नाम, gender, date of birth, address, email ID. यहाँ पर फ़ोन नंबर का कोई ऑप्शन नहीं है, इसके लिए हमें यहाँ पर एक बॉक्स बनाना होगा और वहाँ पर फ़ोन नंबर लिखकर उस पर टिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर लिखना है। आपको वही आधार नंबर लिखना है जिसमें आपको अपना फ़ोन नंबर ऐड करवाना है। इसके बाद आता है रेजिडेंस नेम। यहाँ पर आपको रेजिडेंस नेम डालना है। उसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ आप बिल्कुल सही सही लिखिएगा जो आपको अपने आधार कार्ड में चाहिए। इसके बाद आता है एड्रेस केयर ऑफ डिटेल्स। यहाँ पर आप अपने पिता या पति का नाम सेलेक्ट करके यहाँ पर उनका नाम लिख दीजिए। उसके बाद आपको नीचे हाउस नंबर, अपार्टमेंट नंबर या बिल्डिंग नंबर जो भी आपका है उसे लिख लीजिए। उसके बाद नीचे स्ट्रीट नंबर आता है, आपका जो भी गली नंबर है आप उसे लिख दीजिए। उसके बाद आता है आपका लैंडमार्क, जो भी आपके यहाँ का लैंडमार्क है आप उसे लिख दीजिए। उसके बाद आपको एरिया लिखना है। उसके बाद आपको विलेज, टाउन, सिटीज, उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद पोस्ट ऑफिस, उसके बाद आपको स्टेट लिखना है और उसके बाद आपको अपना पिन कोड नंबर लिखना है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन दिया है आपको mobile नंबर का। यहाँ पर आपको अपना वही नंबर नंबर लिखना है जो आप अपना आधार कार्ड में ऐड करवाना चाहते हैं। अपना ईमेल एड्रेस भी ऐड करवाना चाहते हैं तो आप अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे डॉक्यूमेंट दिए गए हैं जो आपको प्रूफ के तौर पर लगाने पड़ेंगे। P O I, P O A, proof of and identity के लिए। आप नीचे यहाँ पर इसके सेकंड पेज पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मिल जाएगी। नीचे जाकर यहाँ पर आपको सब कुछ लिखा है कि आपको प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और प्रूफ ऑफ एड्रेस और डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने हैं। तो आपको इस फॉर्म के साथ अपने वो सारे डॉक्यूमेंट्स अटैच करने होंगे और इनको आपको भेजना होगा। ये यहाँ पर सारी डिटेल्स दी गई हैं। नीचे आपको यहाँ इनका एड्रेस भी दिया गया है सबसे नीचे, जिस पर आपको ये लेटर भेजना है। दोस्तों, इसमें आपका जो भी करेक्शन होता है वो 15 से 20 दिन में हो जाता है और आपके घर पर आपका आधार कार्ड आ जाता है। ये आपको नम, फ़ोन नंबर के लिए आपको कोई प्रूफ देने की ज़रूरत नहीं होती। आपको बस ये पूरा फॉर्म देना है और आपको इस एड्रेस पर ये फॉर्म भेज देना है।
दोस्तों, आपके पास सिर्फ दो ही ऑप्शन होते हैं आधार कार्ड में नंबर डलवाने के लिए। एक, आप खुद ऑफिस जाकर अपना आधार नंबर डलवाएं, जहां पर आपको एक लंबी लाइन में लगना पड़ेगा और आपके अगर आप प्राइवेट उसमें जाते हो तो आपके कुछ पैसे भी लग जाते हैं। और आपके पास दूसरा ये ऑप्शन है कि आप ऑनलाइन फॉर्म डाउनलोड कीजिए, उसे फिल कीजिए और आप उसे पोस्ट ऑफिस से उसे भेज दीजिए। अब बेस्ट होगा कि आप इसे स्पीड पोस्ट के द्वारा ही भेजें, इससे आपका जो काम है वो जल्दी हो जाएगा और 15 से 20 दिनों के अंदर आपका आधार कार्ड में चेंजेस हो जाएंगे। आपका आधार कार्ड आपके घर भी आ जाएगा और अगर आप चाहें तो आप उसे फिर ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अगर आप कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you friends.